जय श्री राम दोस्तों, जय baba neem karoli महाराज की जय, जय सनातन धर्म की। दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर मेरे YouTube channel में। दोस्तों आप जानते ही हैं, यदि किसी कार्य को करने में हम प्रयासरत हैं और पूरी निष्ठा और सच्चे भावना से हम अपने कार्य में लगे हुए हैं तो एक ना एक दिन हमें सफलता जरूर मिलती है। बस हमें अपने लक्ष्य पर अडिग रहना है और इसके लिए निरंतर प्रयासरत होकर मेहनत करनी है। मेहनत करेंगे तो हम अपने कार्यों में एक दिन सफलता प्राप्त जरूर करेंगे। और मेहनत के साथ साथ हमें अपने ईश्वर, अपने प्रभु, अपने इष्ट पर विश्वास भी रखना है और हमें अपने बाबा पर पूरा विश्वास रखना है। baba neem karoli अपने भक्तों, अपने अनुयायियों, अपने शिष्यों पर सदा कृपाएं बनाए रखते हैं। दोस्तों बाबा को अगर हम सच्चे हृदय से याद करते हैं, सच्ची उपासना करते हैं तो बाबा खुद चलकर हमारी मदद करने के लिए आते हैं। और जिन कार्यों में हम प्रयासरत हैं वो कार्य पूरे नहीं हो रहे हैं तो बाबा स्वयं आकर उन कार्यों में हमें सफलता प्रदान करते हैं। ऐसे कृपालु दयालु हमारे baba neem karoli की सदा ही जय हो। baba neem karoli का आशीर्वाद आप सब पर सदा बना रहे। दोस्तों अगर आप अपने जीवन में बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आपके जीवन में धन की तंगी बनी हुई है, आप नौकरी के लिए परेशान हैं, आप रोजगार के लिए परेशान हैं, आपने बहुत प्रयास कर लिया, आपको नौकरी नहीं मिल रही है, आपको कहीं भी रोजगार नहीं मिल रहा है, तो परेशान मत होइए। ये दिव्य उपाय जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ ये सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। ये सोचिए कि बाबा ने खुद आपके लिए वीडियो भेजी है ताकि आपको हर क्षेत्र में, हर कार्य में सफलता प्राप्त हो सके। baba neem karoli पर विश्वास करके ये उपाय आप ज़रूर करें तो देखें आपके जीवन में कैसे बदलाव आते हैं, कैसे चमत्कार होते हैं आपके जीवन में। और बाबा खुद आपकी मदद करेंगे और बाबा आपको इतनी ऊंचाइयों पर पहुंचाएंगे कि आप खुद सोचेंगे कि हाँ, बाबा हमारे साथ हैं और बाबा का आशीर्वाद हमारे साथ है। इतने दयालु हैं हमारे baba neem karoli, स्वयंभू हनुमान जी हमारे baba neem karoli हैं। दोस्तों आपके जीवन में तंगी है धन की और नौकरी नहीं लग रही है तो चलिए मैं बताती हूँ आपको क्या उपाय करना है जिससे आपको इस क्षेत्र में सफलता प्रदान होगी। दोस्तों कहते हैं उगते सूरज को हर कोई सलाम करता है। हमारे हिंदू धर्म में इस कहावत से मिलती जुलती ऐसी ही एक आस्था भी है। कई लोग सुबह रोजाना सूर्य को अर्घ देते हैं। माना जाता है कि ऐसा करने से जीवन में सफलता, सेहत और सुख मिलता है। ज्योतिष में भी सूर्य को ग्रहों का राजा माना गया है। सूर्य सभी ग्रहों के राजा हैं जो कि नेतृत्व का प्रतीक है। ज्योतिष में सूर्य को सम्मान, सफलता, प्रगति और सरकारी और गैर सरकारी क्षेत्र में उच्च सेवा का कारक माना जाता है। आज हम सूर्य से जुड़े एक ऐसे दिव्य उपाय के बारे में आपको बताऊंगी जो आपके जीवन में चमत्कार करेगा, आपको नौकरी दिलाएगा, आपको रोजगार दिलाएगा, आपकी धन संबंधी दिक्कतें भी दूर करेगा।
दोस्तों, हमारे जो भी कार्य होते हैं जिनमें हम असफलता प्राप्त करते हैं वो सभी हमारे नवग्रहों से जुड़ी होती हैं। अगर हम सूर्य की उपासना करते हैं और सूर्य का आशीर्वाद हम पर बना रहता है तो हमारे जीवन में धन की तंगी नहीं रहती है और हमें धन संबंधी समस्या का सामना नहीं करना पड़ता है और हमें रोजगार की समस्या का भी सामना नहीं करना पड़ता है। हमें हर क्षेत्र में सफलता प्रदान होती है क्योंकि हमारे अंदर इतना आत्मविश्वास आ जाता है कि हम हर कार्य को सफल करने में सक्षम हो सकें। सूर्य को अर्घ देने से जुड़े उपाय बेहद असरदार होते हैं। ज्योतिष के मुताबिक सूर्य को अर्घ देते समय हमें अपने मन की इच्छा सूर्य देव को बतानी चाहिए और उनसे ये कहना चाहिए कि हमारे जीवन से अंधकार को दूर कर आप प्रकाश ही प्रकाश करें। दोस्तों, सूर्य एक ऐसे ग्रह हैं जो हमारे नवग्रहों को भी अनुकूल बनाते हैं, जिससे हमारे जीवन के सभी कार्यों में हमें सफलता मिलती है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं उपाय की कि कैसे उपाय आपको करना है ताकि आप इस उपाय से अपने कार्यों में सफलता प्राप्त कर सकें। दोस्तों, आपको क्या करना है, आपको प्रातःकाल जल्दी उठना है और स्नान आदि करके आपको तांबे के लोटे में जल भरना है। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही आसान और असरदार उपाय है जो आपको रोज़ाना 43 डेज़ यानी कि 43 दिन तक करना है। फिर देखिए आपके जीवन में कैसे आपको सफलता ही सफलता प्राप्त होती है। आपको सुबह उठकर स्नान आदि करके सूर्य को जल चढ़ाना है। सूर्य को जल चढ़ाते समय आपको ध्यान रखना है कि आपको तांबे के लोटे में ही आपको सूर्य को जल चढ़ाना है। सूर्य को जब आप चढ़ाएं तो उस तांबे के लोटे में जल भरकर उसमें एक चुटकी हल्दी आपको ज़रूर डालनी है। जी हाँ दोस्तों, सूर्य को जब हम जल चढ़ाएं तो एक चुटकी हल्दी डालकर आपको जल चढ़ाना है और जल चढ़ाते समय सूर्य देवता का एक जो मंत्र है वो आपको बोलना है, जो कि है ओम सूर्याय नमः। इस मंत्र को बोलकर 5 बार बोलकर आपको सूर्य को जल चढ़ाना है हल्दी डालकर। ये कार्य आपको 43 डेज यानी कि 43 दिन तक करना है, रोज करना है और सच्चे मन और भाव से करना है। मैं विश्वास के साथ कहती हूँ, अगर आप धन की समस्या से परेशान हैं, आपको नौकरी नहीं मिल रही, आपको रोजगार से संबंधित परेशानी है, तो वो परेशानी आपकी धीरे धीरे ख़त्म होने लगेगी और 43 डेज़ के अंदर आपकी समस्या का समाधान भी होगा। अगर आप सरकारी नौकरी की तलाश में हैं तो रोज़ाना सूरज को जल चढ़ाइए। इससे सूर्य ताकतवर होता है हमारी कुंडली में और सूर्य के ताकतवर होने से सरकारी क्षेत्र से हमें लाभ प्राप्त होता है और सरकारी क्षेत्र की नौकरी का जो योग है वो एकदम प्रबल हो जाता है। दोस्तों, हल्दी डालकर सूर्य को जल चढ़ाने से हमारी नौकरी संबंधी जो भी दिक्कतें हैं वो समाप्त होने लगती हैं।
एक बात और मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर हम सूर्य को रोली डालकर जल चढ़ाते हैं, सूर्य को रोली मिले जल से अर्घ देने से सूर्य दोष हमारे जीवन में समाप्त होता है और हमें अच्छी सेहत प्राप्त होती है, तरक्की मिलती है और शरीर में जो ब्लड सर्कुलेशन है वो भी बहुत अच्छा हो जाता है। दोस्तों, सूर्य को हल्दी मिलाकर जल चढ़ाने से जिन लोगों का विवाह नहीं हो रहा है उनके विवाह के योग्य शीघ्र बन जाते हैं और वैवाहिक जीवन भी खुशहाल हो रहता है और हमारे जीवन में धन की समस्या समाप्त होकर हमें रोजगार भी मिलता है। दोस्तों, जब भी हम सूर्य को जल चढ़ाएं तो हल्दी डालकर या उसमें रोली डालकर अवश्य चढ़ाएं। इससे हमारे नौ ग्रहों में जो सूर्य की स्थिति है वो बहुत ही ज़्यादा अनुकूल होती है और सूर्य ही हैं जो हमें नौकरी संबंधित समस्याओं का निदान करते हैं। दोस्तों, तो आप नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं, प्रयासरत हैं, आपको नौकरी नहीं मिल रही है, तो ये उपाय आपको 43 डेज़ तक करना है। हल्दी डालकर सूर्य को जल जरूर चढ़ाना है। अगर आप चावल डालकर सूर्य को अर्घ देते हैं तो इसका क्या लाभ होता है? हिंदू धर्म में अक्षत या चावल को बहुत ही शुभ माना गया है। जल में अक्षत मिलाकर सूर्य को अर्घ चढ़ाने से जीवन में सुख शांति बनी रहती है। अगर आपके घर में गृह क्लेश रहता है, लड़ाई झगड़े रहते हैं, आपस में प्रेम नहीं है, तो आप रोज सूर्य को जब जल चढ़ाएं तो उस जल में चावल जरूर डाल लें। चावल मिलाकर सूर्य को अर्घ देने से आपके जीवन में भी सुख शांति आती है। और अगर आप नौकरी के लिए परेशान हैं तो हल्दी डालकर चढ़ाएं और अगर आप अच्छी सेहत चाहते हैं तो रोली डालकर सूर्य को अर्घ दें। दोस्तों, सूर्य को हम मिश्री मिला हुआ जल भी चढ़ा सकते हैं। मिश्री मिला जल चढ़ाने से भी सूर्य देव प्रसन्न होते हैं और जीवन में खुशियां ही खुशियां भर देते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके जीवन में खुशियों की कमी है, आप हमेशा दुखी रहते हैं, कोई काम अच्छा नहीं होता है, तो आप सूर्य देवता को मिश्री मिला हुआ जल जरूर चढ़ाएं। इससे आपके जीवन में खुशियां आएंगी, आपके जीवन में प्रेम बना रहेगा। इन सभी उपायों में सबसे श्रेष्ठ उपाय है हल्दी। जब आप तांबे के लोटे में, इतना ध्यान रखें, हमें तांबे के पात्र में ही सूर्य को अर्घ देना है। तांबे के लोटे में जल भरकर उसमें हल्दी डालकर अगर आप सूर्य को अर्घ देते हैं तो ये सभी समस्याओं का निदान करता है। इससे हमारे कुंडली में सूर्य ग्रह मजबूत होता है। जब सूर्य ग्रह मजबूत है तो हमारे सभी ग्रह अनुकूल हो जाते हैं और हमारे जीवन से परेशानियां कोसों दूर चली जाती हैं। तो दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री राम, जय बाबा नीम करौरी।